जय हिंद फ्रेंड्स, मैं मुकेश सिंह आज फिर से आप सभी का स्वागत करता हूं अपने यूट्यूब चैनल के self created songs and poetry में। और फ्रेंड्स, आज की जो मैं नई रचना लेकर उपस्थित हूं, ये एक Motivational और Inspirational Poetry है, जो कि अगर सही मायने में कहें तो एक दिल की, जो इसके कवि हैं उसकी दिल की आवाज़ है। तो कई बार कुछ ऐसी घटनाएं घटती हैं जिसमें कि जो मेरे दोस्त हैं, जो मेरे मित्र, जो मुझसे जुड़े हुए हैं, वो कई बार एकदम से टूटे होते हैं और काफ़ी प्रॉब्लम फेस कर रहे होते हैं, तो उन्हें कुछ दिखता नहीं है, कहीं भी कोई रास्ता नहीं दिखता। तो मुझसे संपर्क करते हैं और बुलाते हैं और अपने सारे प्रॉब्लम बताते हैं। और वो शायद उन्हें लगता है कि एक बेहतर इंसान है, जो कि मैं हूँ नहीं, मैं मानता नहीं, तो उन्हें ऐसा कुछ लगता होगा तभी वो शेयर करते हैं। फिर मैं जाता हूँ और उन्हें किसी न किसी तरह से तो पहले हंसाता हूँ और फिर उसके बाद जितना मेरे अंदर क्षमता होती है उतना मैं उसे सोल्व करने का कोशिश करता हूँ। तो उसके बीच में जो देसी स्टाइल में जो बातें होती है, बहुत सारी वार्ता होती है, एकदम देसी स्टाइल में, शुद्ध देसी, अरे बुढ़वा करे ऐसा वाला वो वाला, तो फिर ऐसे जो भी बातें होती है, तो इसके पीछे जो मेरा इंटेंशन छुपा होता है वो एक, एक ही होता है सबसे बड़ा, कि मेरे रहते कोई सुसाइड ना करे, क्योंकि बहुत दुख होता है, पता नहीं एक अंदर से तड़प आती है कि छोटे छोटे से प्रॉब्लम को लेकर के लोग सुसाइड कर लेते हैं। और मेरी एक कोशिश रहती है कि शायद अगर मेरे कोशिश से एक आदमी की भी जान बच जाती है तो मैं अपने आप को बहुत ही भाग्यवान समझता हूँ और मैं मानता हूँ कि इस धरती पे मेरा जन्म लेना सफल हो गया। और जो मुझे जानते हैं वो जानते होंगे कि जब मैं बाथरूम में होता हूँ और फर्स्ट मग जब, जब पानी का मेरे शरीर पे गिरता है तो मेरे अंदर का कलाकार जग जाता है। तो फिर गाने गुनगुनाना और क्रिएटिविटी मेरी, वो अंदर का जो कलाकार है वो एकदम से जग जाता है और फिर शुरू हो जाता है। तो फिर ऐसे ही एक दिन की घटना है, मैं नहाने के टाइम में गुनगुनाते गुनगुनाते मैं सोचा कि वो जो बातें हैं शायद इसको अगर एक रचना के तौर पे शेयर किया जाए तो ये अधिक से अधिक लोगों को इससे लाभ मिल सकता है। और इसी विचार से मैं गुनगुनाते गुनगुनाते फिर निकला वहाँ से और ये रचना कर डाला। तो आइए बिना देरी किए इस रचना का आनंद लेते हैं, जो कि इस प्रकार है। काहे चिंता करता रे मूरख, अगेंस्ट तेरे जमाने हैं। काहे चिंता करता रे मूरख, अगेंस्ट तेरे जमाने हैं। तू भीतर झांक के देख सही, कितने भरे खजाने हैं। हर कृति उसकी यूनिक है। फिर भगवान की तरफ इशारा करता है कवि और फिर बोलता है, हर कृति उसकी यूनिक है, जीवन पथ का तू पथिक है। एक पग चलने का साहस कर, उसकी लीला भी अजीब है।
तकलीफ उसी को मिलती है जिससे बेहतर कुछ कराने हैं, तू भीतर झांक के देख सही कितने भरे खजाने हैं। काहे चिंता करता रे मूरख अगेंस्ट तेरे जमाने हैं, तू भीतर झांक के देख सही कितने भरे खजाने हैं। न शक तू बिल्कुल उस पे कर, जितना दिखे बस चलता चल, रास्ते बस चुनना सोच समझ, आज न कल होगा सफल। पीछे देख जिसके पाँव कटे था प्लान एवरेस्ट चढ़ाने हैं। ये कहानी अरुणिमा सिन्हा का है, जो कि शायद आप सभी जानते होंगे। एक ट्रेन में वो चोर लुटेरों के साथ लड़ाई के दौरान उन्हें फेंक दिया गया था ट्रेन से, उसकी पाँव कट गई थी और और आर्टिफिशियल पैर लगा करके वो एवरेस्ट फतेह की थी। तो उसे मैं आगे अच्छे से एक्सप्लेन करूँगा। तो उसी के बारे में ये जो लाइन लिखा गया है, पीछे देख जिसके पाँव कटे था प्लान एवरेस्ट चढ़ाने हैं, तू भीतर झांक के देख सही कितने भरे खजाने हैं। काहे चिंता करता रे मूरख अगेंस्ट तेरे जमाने हैं, तू भीतर झांक के देख सही कितने भरे खजाने हैं। दुनिया के पीछे भागेगा थोड़ा ही हाथ लाएगा, सारा फोकस अपने पे कर अनगिनत चीज़ें पाएगा। अपडेट कर वेस्ट वर्जन अपने को खुद बनाने हैं, तू भीतर झांक के देख सही कितने भरे खजाने हैं। काहे चिंता करता रे मूरख अगेंस्ट तेरे जमाने हैं, तू भीतर झांक के देख सही कितने भरे खजाने हैं। फिर उसकी कीमत बताता है, एक छोटी टुकड़ी किडनी तेरी लाखों में बिक जानी है, कई लाख में बिक जाते हैं। एक छोटी टुकड़ी किडनी तेरी लाखों में बिक जानी है, खाली माल भरे हैं भीतर तेरे, बस एक नज़र घुमानी है। अरबों की मशीन लिया घूमता, घर बैठे ना पछताने हैं। सही से देखेंगे तो 400-500 करोड़ का माल है। अरबों की मशीन लिया घूमता, घर बैठे ना पछताने हैं, तू भीतर झांक के देख सही कितने भरे खजाने हैं। काहे चिंता करता रे मूरख अगेंस्ट तेरे जमाने हैं, तू भीतर झांक के देख सही कितने भरे खजाने हैं। जब कुछ भी समझ में ना आए बागडोर उसी के हाथ में दे। वो बोलता है कभी कि जब कुछ समझ में नहीं आए, कोई रास्ते ना दिखे, तो सीधा बागडोर उनके हाथ में थमा दे और चलता चल। जब भी कुछ जब कुछ भी समझ में ना आए बागडोर उसी के हाथ में दे, बस चलता जाए इशारे पे, हो शांत चित्त और धीर धरे। अब ऐसा नहीं कि बागडोर संभाल डरा दिया और बैठ गया, ऐसा नहीं करना है। बागडोर उसके हाथ में दे दे और जो जो इशारे होते हैं उस पर चलना भी है। मेहनत, बिना मेहनत करने से ही फल मिलता है, वैसे नहीं मिलता। तो कभी कहता है जब कुछ भी समझ में ना आए बागडोर उसी के हाथ में दे, बस चलता जाए इशारे पे, हो शांत चित्त और धीर धरे, हो ना मुकेश। और फिर यहाँ बताता है, कभी अपना नाम इसमें लिखा हुआ है। हो न मुकेश अर्जुन बना, जीवन जंग तुझे जिताने हैं। जैसे अर्जुन बना करके महाभारत का जंग कृष्ण जी ने जिताया था, तो उसी की तरफ इशारा करता है और ये लाइन लिखता है, हो न मुकेश अर्जुन बना, जीवन जंग तुझे जिताने हैं, तू भीतर झांक के देख सही कितने भरे खजाने हैं, काहे चिंता करता रे मूरख अगेंस्ट तेरे जमाने हैं, तू भीतर झांक के देख सही कितने भरे खजाने हैं। तो फ्रेंड्स, मैं आशा करता हूँ ये रचना आप सभी को बहुत ही पसंद आएगी और आप सभी इसे बहुत ही लाभान्वित होंगे। और साथ ही में मैं ये भी आशा करता हूँ कि अगर इस रचना के प्रभाव से किसी एक व्यक्ति की भी जान बचती है और कुछ अपने लाइफ में बेहतर कर जाता है तो मेरा जीवन धन्य हो जाएगा। और लेकिन हाँ, भागिए मत, इस चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किए हैं, नए हैं तो इसको सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन दबा के सबसे ऊपर वाला ऑप्शन जो ऑल आता है उसको भी क्लिक कर दें ताकि सबसे पहले नोटिफिकेशन आपको जाए। और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करके अधिक से अधिक लोग तक पहुँचाएँ। So thanks for listening and watching my friend. Thank you, thank you so much.